नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं 19 मई 2022 से बनने वाले HARYANA CURRENT AFFAIRS से संबंधित सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर, जो कि आपसे आने वाले कंपटीशन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। Most important question all competition exam in Haryana. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले में राज्य स्तरीय योग ओलंपियाड प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा? तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर आपका ए रहेगा, यानी हरियाणा के गुरुग्राम जिले में राज्य स्तरीय योग ओलंपियाड प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। और गुरुग्राम जिले की स्थापना आपकी 1 नवंबर 1966 को की गई थी और गुरुग्राम जिले का नाम गुरु द्रोणाचार्य के नाम पर रखा गया है। और गुरुग्राम जिले को साइबर सिटी, मेड सिटी, मनोरंजन city, call centre of Haryana, millennium city और अरावली पर्वतमाला के प्रवेश द्वार के उपनाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली बार अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया गया था? तो दोस्तों पहली बार अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस आपका 2015 में मनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2021 की थीम क्या है? तो दोस्तों 2021 की थीम है मानव तंदुरुस्ती और कल्याण के लिए योग, और 2020 की थीम थी घर पर योग और परिवार के साथ योग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व दूरसंचार दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों विश्व दूरसंचार दिवस आपका 17 मई को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व एड्स वैक्सीन दिवस कब मनाते हैं? तो दोस्तों विश्व एड्स वैक्सीन डे आपका 18 मई को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय खेलों में भारतीय कुश्ती टीम में हरियाणा के कितने पहलवानों का चयन हुआ है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर आपका बी रहेगा, यानी छह पहलवानों का चयन राष्ट्रीय खेलों में भारतीय कुश्ती टीम के लिए हरियाणा के छह पहलवानों का चयन हुआ है। और हरियाणा महिला कुश्ती यानी भारतीय महिला कुश्ती टीम में पाँच महिलाओं का चयन किया गया है। और ये हरियाणा के पाँच कुश्ती पहलवान खिलाड़ी कौन-कौन से हैं? तो राष्ट्रमंडल खेलों के लिए वह चयनित पहलवान 57 किलोग्राम भार वर्ग में नहरी गांव सोनीपत जिले के रवि दहिया का चयन किया गया है। 65 किलोग्राम भार वर्ग में झज्जर के रहने वाले बजरंग पुनिया का चयन हुआ है और वर्तमान में ये सोनीपत में रह रहे हैं।
नेक्स्ट आपका 74 किलोग्राम भार वर्ग में पुंगथला का नवीन का चयन हुआ है। 86 किलोग्राम भार वर्ग में झज्जर ज़िले के गाँव छारा के रहने वाले दीपक पुनिया का चयन हुआ। और 97 किलोग्राम कैटेगरी में रोहतक के निदाना गाँव का दीपक का चयन हुआ है। और 125 किलोग्राम भार वर्ग में हिसार ज़िले के गाँव बामला के रहने वाले मोहित का चयन किया गया है। यानी हरियाणा के ये छह महिला आपके कुश्ती पहलवान हैं जिनका चयन आपका राष्ट्रमंडल खेलों के लिए किया गया है। और इसके अलावा हरियाणा की पाँच महिला कुश्ती पहलवानों का चयन भी हुआ है। भारतीय कुश्ती संघ के सहायक सचिव विनोद तोमर ने बताया कि प्रतियोगिता का आयोजन आयोजन इंग्लैंड के बर्मिंघम में 28 जुलाई से 8 अगस्त तक किया जाएगा। भारतीय सीनियर महिला कुश्ती टीम में चयनित हरियाणा की पहलवान। 57 यानी 50 किलोग्राम कैटेगरी में सोनीपत ज़िले से पूजा गहलोत, जो कि फरमाना ज़िले, फरमाना नामक स्थान से संबंधित है। 53 किलोग्राम कैटेगरी में विनेश फोगट का चयन हुआ है। 57 किलोग्राम में अंशु मलिक 62 किलोग्राम में साक्षी मलिक और 76 किलोग्राम में पूजा का चयन हुआ है। और इसके अलावा 68 किलोग्राम में यूपी की रहने वाली दिव्या काकरान का भी चयन राष्ट्रमंडल खेलों के लिए हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा के किस ज़िले में राखीगढ़ नामक स्थान पर चल रही खुदाई के दौरान सात हजार साल पुराने दो महिलाओं के कंकाल मिले हैं? तो दोस्तों इसको ऑप्शन नंबर आपका डी रहेगा, यानी हरियाणा के हिसार जिले में चल रही राखीगढ़ नामक स्थान पर सात हजार साल पुराने दो महिलाओं के कंकाल मिले हैं। और हिसार जिले की स्थापना आपकी एक नवंबर 1966 को की गई थी। और हिसार जिले को मैग्नेट सिटी, स्टील सिटी और इस्पात नगरी के उपनाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य का सर्वाधिक खंडों की संख्या वाला जिला कौन सा है? तो दोस्तों राज्य की सर्वाधिक खंडों वाला जिला हिसार जिला है और इसमें खंडों की संख्या दस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फारसी भाषा में हिसार का क्या अर्थ होता है? तो दोस्तों फारसी भाषा में हिसार का अर्थ होता है दुर्ग या फिर किला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुजरी महल का निर्माता कौन है? तो दोस्तों गुजरी महल का निर्माता है फिरोज शाह तुगलक। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य की प्रथम तापीय परियोजना राजीव गांधी कहाँ पर स्थित है?
तो दोस्तों, राज्य की प्रथम तापीय परियोजना राजीव गांधी आपकी खेदड़ यानी हिसार में स्थित है और ये परियोजना आपकी 1200 मेगावाट की है, जो कि राज्य की पहली प्रथम तापीय परियोजना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार के द्वारा कैंसर, थैलीसीमिया व हीमोफीलिया के मरीजों को मानसिक पेंशन के रूप में कितने रुपए प्रदान किए जाएँगे? तो दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर आपका बी रहेगा, यानी 2500 रुपये, जो कि हरियाणा सरकार के द्वारा घोषणा की गई है कि कैंसर, थैलेसीमिया व हीमोफीलिया से ग्रस्त मरीजों को मानसिक पेंशन के रूप में 2500 रुपये प्रदान किए जाएँगे। प्राणवायु देवता योजना के तहत कितने रुपए सालाना प्रदान किए जाएँगे? तो दोस्तों, इसमें भी हरियाणा सरकार के द्वारा इस योजना के तहत पचहत्तर वर्ष से अधिक वृक्षों के लिए हरियाणा सरकार के द्वारा 2500 रुपये सालाना प्रदान किए जाएँगे। यानी जिस भी किसान के खेत में पचहत्तर वर्ष से अधिक आयु का पेड़ लगा हुआ है तो सरकार के द्वारा उसको पच्चीस सौ रुपये की पेंशन दी जाएगी सालाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा प्रदेश में सबसे पहले पेंशन किसके द्वारा लागू की गई थी? तो दोस्तों, हरियाणा प्रदेश में उन्नीस सौ सतासी में चौधरी देवीलाल के द्वारा पेंशन को लागू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों, विश्व कैंसर दिवस को 4 फरवरी को मनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थैलेसीमिया दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों, थैलेसीमिया दिवस को 8 मई को मनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीमोफीलिया दिवस कब मनाते हैं? तो दोस्तों, हीमोफीलिया दिवस को 17 अप्रैल को मनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले में अटल कैंसर केयर सेंटर का उद्घाटन किया गया है? तो दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर आपका ए रहेगा, यानी हरियाणा के अंबाला जिले में अटल कैंसर केयर सेंटर का उद्घाटन किया गया है। और अंबाला जिले की स्थापना आपकी 1 नवंबर 1966 को की गई थी। और अंबाला जिले को वैज्ञानिक नगरी, उपकरणों का शहर, अप्रेंटिस सिटी, आमों का शहर और मिक्स सिटी के उपनाम से भी जाना जाता है। पानीपत और यमुनानगर जिले की स्थापना आपकी उन्नीस सौ निवासी में हुई थी। पानीपत हरियाणा का एकमात्र ऐसा जिला है जिसका दो बार गठन किया गया, उन्नीस सौ निवासी में और उन्नीस सौ बानवे में।
और पानीपत जिले को पेट्रोकेमिकल हब, बुनकर नगरी, सिटी ऑफ वीवर्स और हैंडलूमों के शहर के उपनाम से भी जाना जाता है। यमुनानगर जिला आपकी इसकी स्थापना भी आपकी उन्नीस सौ निवासी में हुई थी और इसे पेपर सिटी और ग्रीन सिटी ऑफ हरियाणा के नाम से जाना जाता है। करनाल इसकी स्थापना आपकी 1966 में की गई थी और करनाल जिले को हरियाणा का पेरिस, धान का कटोरा और करण नगरी के उपनाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाथूराम गोडसे को फांसी कहाँ पर दी गई थी? तो दोस्तों नाथूराम गोडसे को फांसी की सजा अंबाला जेल में दी थी और इसको फांसी की सजा 15 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनिल विज का निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? तो दोस्तों हरियाणा के स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज का निर्वाचन क्षेत्र अंबाला कैंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य राज्य का सर्वाधिक औसत वर्षा वाला जिला कौन सा है? तो दोस्तों सर्वाधिक वर्षा वाला औसत आपका जिला अंबाला जिला है, लेकिन हरियाणा का चेरापूंजी यमुनानगर यानी यमुनानगर में स्थान आपका छछरौली, उसको हरियाणा का चेरापूंजी कहा जाता है, लेकिन औसत वर्षा वाला जिला आपका अंबाला जिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश में प्रथम डाक सेवा कब प्रारंभ हुई थी? तो दोस्तों देश में सबसे पहले जो प्रथम डाक सेवा प्रारंभ की गई थी आपकी 1860 में अंबाला में की गई थी और ये आपकी लॉर्ड कैनिंग के समय इस प्रथम डाक सेवा की शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो कि आपको कल की वीडियो में पूछा गया था कि हरियाणा के किस जिले की रहने वाली प्रियंका जुनेजा ने मिसेज विश्व सुंदरी 2021 का खिताब जीता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर था आपका पानीपत जिले की रहने वाली प्रियंका जुनेजा के द्वारा मिसेज विश्व सुंदरी का खिताब जीता गया है, यानी ऑप्शन नंबर आपका ए राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो आप सभी के लिए, कृपया कमेंट करके जरूर बताएं कि हरियाणा के किस जिले में प्रदेश का पहला वन शोध संस्थान स्थापित किया गया है। हमारे पास और ऑप्शन है पंचकुला, यमुनानगर, करनाल या अंबाला। तो फिलहाल के लिए दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Mazid science को। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।